नमस्कार, मैं रूपनारायण शर्मा, resonance PCCP division, और आज हम चलते हैं CLASS 8, और एट्थ में हमने व्याकरण का पिछली CLASS में पहला टॉपिक लिया था संधि परिचय, जिसके बारे में बच्चों हम पढ़ चुके थे संधि किसे कहते हैं, संधि किससे मिलकर के बनती है और आ, संधि किसमें होती है, वर्णों का मेल कैसे होता है, कैसे नहीं होता है, क्या-क्या परिवर्तन होते हैं और संधि के प्रमुख प्रकार या भेद कौन-कौन से हैं, इसके बारे में पिछली CLASS में हम पढ़ चुके थे। और ये भी पढ़ चुके थे कि स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि आज हम चलते हैं किस पर, व्यंजन संधि की ओर। व्यंजन आपने पढ़े होंगे कि हिंदी वर्णमाला में 33 व्यंजन होते हैं, क ख ग घ ङ च छ ज झ घ ट ठ ड ढ न त थ द ध न प फ ब भ म। अब इनको मिलाने से क्या परिवर्तन होते हैं, तो चलते हैं हम सबसे पहले देखते हैं व्यंजन संधि किसे कहते हैं। तो व्यंजन वर्ण के बाद स्वर या व्यंजन वर्ण के मेल से उत्पन्न विकार को हम क्या कहते हैं बच्चों, व्यंजन संधि कहते हैं। अब ये समझ में नहीं आई आपको, सर समझ में नहीं आई आपने बच्चों ये तो पढ़ा है कि पूर्व पद, पूर्व पद, और ये भी पढ़ा है अंतिम पद, ये दोनों पढ़े हैं आपने। तो पूर्व पद का अंतिम वर्ण क्या होना चाहिए, व्यंजन होना चाहिए साहब। और उत्तर पद का या अंतिम पद का प्रथम वर्ण क्या होना चाहिए, स्वर भी हो सकता है और व्यंजन भी हो सकता है। तो ये पूर्व पद का अंतिम वर्ण व्यंजन ही होगा, जबकि उत्तर पद या बाद वाले पद का जो प्रथम वर्ण है स्वर या व्यंजन में से कोई एक होगा, तो हम इसमें परिवर्तन कर सकते हैं। तो बच्चों, जहां संधि के लिए उपयोग प्रयुक्त शब्दों में प्रथम शब्द के अंत में व्यंजन वर्ण हो और दूसरे शब्द के प्रारंभ में स्वर या व्यंजन हो, तो वहां पर कौन सी संधि होती है, व्यंजन संधि होती है, या हम उसको व्यंजन संधि कहते हैं। तो बच्चों हम देखते हैं इसका नियम नंबर क, नियम नंबर एक कैसे होती है साहब। देखो आप, नियम नंबर एक क्या कहता है कि प्रत्येक वर्ण क वर्ग से च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग के पहले क्या होना चाहिए? वर्ण क, च, ट, त, प, फिर उसके बाद उपरांत यानी बाद कोई स्वर आए, अथवा वर्ग का तीसरा चौथा वर्ण। अब आपको पता है ही सही वर्ग क्या होता है। देखो आपको समझा, एक उदाहरण के माध्यम से समझा देता हूं बच्चों। क वर्ग, क वर्ग में क्या क्या आता है? क, ख, ग, घ, ग, ये आते हैं ना। अब आपसे पूछा जाए कि क वर्ग का प्रथम वर्ण तो क है, दूसरा ख है, तीसरा ग है, चौथा घ है और पांचवा क्या है? ग। तो इसी तरह से प्रत्येक वर्ग, अब आपसे पूछा गया कि प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा, तो क वर्ग का तीसरा चौथा क्या है? ग और घ, ये दिया हुआ है। फिर च वर्ग का ज और झ दिया हुआ है, ट वर्ग का ड और ढ, त वर्ग का द और ध और प वर्ग का ब और भ, ये तीनों दिए हुए हैं। आए तो पहले वर्ण के स्थान पर उसी वर्ग का तीसरा वर्ण हो जाता है। अब इसमें क्या समझ में आया? इसमें समझ में ये आया कि आ, जैसे क दिया हुआ है तो क्या हो जाएगा? क ख ग, तीसरा वर्ण ग। च दिया हुआ है च छ, तो क्या हो जाएगा? ज। ट दिया हुआ है तो क्या हो जाएगा? ड। और त दिया हुआ है त थ द, तो इसमें द, और प दिया हुआ है तो प फ ब, इनमें बदल जाएगा। तो बच्चों ये समझ में आया? अब कैसे बदल जाएगा साहब? देखिए, दिक, दिक शब्द का मतलब क्या होता है? दिशा, दिशाएं, दसों दिशाओं से कहेगी अपनी कहानियां। तो दिक यानी दिशा और दर्शन, जो दर्शन करता है पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण का, उसको क्या कहते हैं बेटे? ये क है, ये क किसमें बदला? इस ग में। अब आपने इसमें देखा है कि क आधा है तो ग भी कैसा रहेगा? आधा ही रहेगा। यदि यहाँ पे पूरा होता तो आप इसको यहाँ पर भी पूरा ही लिखते। ये बात समझ में आ गया। अब इसी तरह अच प्लस अंत, अब च का तीसरा वर्ण कौन सा है? च छ ज, तो इसका मतलब होगा ये ज, तो अच प्लस अंत तो अजंत। अब आपके मन में डाउट है कि सर यहाँ पे च आधा है तो ज पूरा कैसे हो गया? बेटे बाद में क्या है? अ, ये अंत का क्या है? अ, तो ये किसमें मिला? ज का अ में मिलने से क्या हुआ? ज पूरा हो जाता है। फिर है भगवत, ये त है, अब त किसमें बदलता है? त थ द, तो ये आधा है, तो यहाँ पर भी क्या हो गया? भगवत गीता। तो हुआ या नहीं हुआ? तो ये प्रथम नियम आपको समझ में आया नहीं आया? प्रथम नियम में हमने क्या पढ़ा कि पूर्व पद का अंतिम वर्ण क च ट त प हो और उत्तर पद का प्रथम वर्ण या तो कोई स्वर हो या किसी भी वर्ग का तीसरा चौथा व्यंजन हो, तो क च ट त प अपने ही वर्ग के किसमें बदल जाता है? तीसरे व्यंजन में बदल जाता है। ये बात समझ में आई या नहीं आई? बिल्कुल समझ में आई होगी। उदाहरण के माध्यम से बच्चों हमने देखा भी सही। आगे चले हम, अब आगे है नियम नंबर दो साहब। नियम नंबर दो क्या कहता है कि किसी वर्ग के प्रथम या तृतीय वर्ण के बाद क्या हो? अनुनासिका वर्ण आए तो प्रथम वर्ण के स्थान पर उसी वर्ग का अनुनासिक व्यंजन हो जाता है। अब पहले तो ये देखना है अनुनासिक व्यंजन कौन कौन से बच्चों? ङ, ञ, फिर न, फिर न, फिर म, है ना ये? तो इनके स्थान पर क्या हो जाएगा? इनके स्थान पर हो जाएगा अनुनासिक ये वाला, होगा या नहीं होगा? तो इसमें क्या है? का वाक प्लस मय। बच्चों वाक प्लस मय। तो इसमें सबसे पहले तो ये देखना है हमें कि किसी भी वर्ग के प्रथम या तृतीय वर्ण के बाद, बिल्कुल ये प्रथम वर्ण आ गया साहब, क, कोई अनुनासिक ये म आ गया, ये म आए तो प्रथम वर्ण के स्थान पर उसी वर्ग का, अब ये क वर्ग तो आपने देखा होगा क, ख, ग, ग और घ और ंग, तो इस क वर्ग का अंतिम कौन सा है? ंग। तो यहां पर क्या आया? अब बच्चों ये आधा है तो ये भी आधा ही रहेगा। तो फिर हमने यहाँ पे क्या बनाया? वांगमय। क्या बनाया? वांगमय बनाया। इसी तरह जगत प्लस नाथ, तो त के बाद क्या आया? न। तो इस त का क्या बनेगा? त, थ, द, ध, न, पंचम वर्ण। तो इसमें क्या बनाया हमने? जगन्नाथ। ये समझ में आ गया। फिर हमने द, द का क्या है अंतिम वर्ण? द का क्या है? त, थ, द, ध, न। तो इसमें भी क्या लिखा? द का न बना दिया। ये त का उत, त, थ, द, ध, न, तो त का क्या बनाया? आधा न बना दिया। तो बच्चों आपको ये दूसरा नियम भी समझ में आया होगा, बिल्कुल समझ में आया, क्योंकि इसमें क्या है, क, च, ट, त, प हो या किसी भी वर्ग का तीसरा व्यंजन हो, तो हमने क्या किया, उसको पंचम वर्ण में बदल दिया है, सामान्य सी बात है। तो अब इसके बाद है त से संबंधित नियम साहब। किससे संबंधित है बच्चों? त से संबंधित नियम। अब त से संबंधित नियम क्या है कि त के उपरांत, उपरांत शब्द का मतलब होता है बाद में, कोई स्वर या ग, घ, द, ध, ब, भ, य, र, ल, व आए तो त के स्थान पर द हो जाता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। त के स्थान पर क्या कर देंगे? द। लेकिन शर्त क्या है कि प्रथम पूर्व पद का अंतिम वर्ण क्या होना चाहिए? त होना चाहिए। और दूसरा क्या होना चाहिए? कोई भी स्वर हो या किसी भी वर्ग का तीसरा या चौथा व्यंजन हो, तो क्या होगा बच्चों? त के स्थान पर द हो जाएगा। मैंने यहां पर लिखा सत, सत, त, और आनंद, तो फिर यहाँ पे क्या बनाया? सदानंद, यानी त का, त को किसमें बदल दिया? द में बदल दिया। फिर दूसरा देखो, ये थोड़ी सी अशुद्धि है, इसके नीचे हलंत आएगा त के नीचे। सत्य प्लस धर्म, सद्धर्म, क्या बना? सद्धर्म। लेकिन परीक्षा में ऐसे आता है तो बच्चे समझ जाते हैं। दूसरा रूप ये है, बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए इस तरह का उदाहरण दिया जाता है और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहाँ से करे, क्या करे, कैसे नहीं करे। हाँ, तो बच्चों इसका भी आपको विशेष ध्यान रखना है। भगवत भक्ति, तो ये त किसमें बदल गया? द में। तो ये आपको ये समझ में आया होगा, आया समझ में? अब इसके बाद है बच्चों घ। घ में क्या है कि त या द के बाद, उपरांत यानी बाद क्या हो? च या छ हो, तो त किसमें बदल जाएगा? द में के स्थान पर त और द के स्थान पर क्या हो जाएगा? च। ज या झ हो तो क्या हो जाएगा? ज। ट या ठ हो तो क्या हो जाएगा? ट। ड या ढ हो तो क्या हो जाएगा? ढ। और ल होने पर ल हो जाता है। अब क्या समझ में आया आपको कि पूर्व पद, पूर्व पद क्या होना चाहिए? त या द होना चाहिए। और उत्तर पद क्या होना चाहिए? हाँ, उत्तर पद यदि च या छ होगा तो त या द किसमें बदल जाएगा? च में बदल जाएगा। किसमें बदल जाएगा बच्चों? किसमें बदल जाएगा? च में बदल जाएगा। और इसके बाद ज या झ हो तो ज में बदल जाएगा। ट या ठ हो तो ट में बदल जाएगा। ल हो तो ल में बदल जाएगा। तो इस तरह से इसमें क्या होता है? परिवर्तन। उदाहरण के माध्यम से देख सकते हैं। उत प्लस चारण, तो बच्चों पूर्व पद का अंतिम वर्ण त है, क्या है? त, ये वाला त। और दूसरे उत्तर पद का प्रथम वर्ण क्या है? च। तो यहाँ पर क्या बनाया? च। तो ये च बनाया तो त का क्या बना? च। च किस नियम से बना? त के बाद च होने पर च बन जाता है त का, बिल्कुल। अब ये शरत चंद्र, तो त का च है तो क्या बना? आधा च बन गया। बिल्कुल समझ में आया आपको। उत प्लस लेख, ये ल है तो बच्चों त आधा है तो ल भी कैसा रहेगा? आधा ही रहेगा। आपको ये बात समझ में आई होगी, ऐसा मेरे को विश्वास है। बच्चों फिर हमने एक नियम फिर और लिया, देखिए आप, त या द के उपरांत यानी बाद में स हो तो त के स्थान पर क्या हो जाता है? त के स्थान पर क्या हो जाता है? ये घ दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे घ की जगह क्या करो आप? च कीजिए। च हो तथा श के स्थान पर छ हो जाता है। बच्चों कैसे हो जाता है? तो हमने देखा यहाँ पर कि मृत प्लस शक्टिकम, तो क्या बनाया? मृत कटिकम। हाँ, तो ये च यहाँ पे लिखा है किसका? त का। उत प्लस शिष्ट उत्शिष्ट, तो च किसमें? त तो किसमें बदला? च में, और श किसमें बदला? छ में। तो बच्चों उत्शिष्ट हो गया। और उत प्लस श्रृंखल उच्छृंखल बिल्कुल बन गया, तो ये उ नहीं आएगा इसमें, ठीक है ना, उच्छृंखल बन जाएगा, बिल्कुल बनेगा। तो आप ऐसे ही ध्यान देना है। फिर एक नियम और लिया इसमें, म के आगे क या से म तक कोई भी वर्ण आए तो म के स्थान पर क्या हो जाता है? अनुस्वार हो जाता है, और बाद के वर्ण का पंचम वर्ण को हो जाता है। बच्चों कैसे? सम प्लस कल्प संकल्प, किम प्लस चित किंचित, और सम प्लस तोष संतोष। तो इस तरह के व्यंजन संधि के नियम बच्चों हमने पढ़े। अब हम देखते हैं अभ्यास कार्य पत्रक। क्या देखना है कि जो नियम हमने पढ़े स्वर संधि और व्यंजन संधि के, क्या वह हमें आते हैं या नहीं आते हैं। प्रश्न नंबर एक देखिए। प्रश्न नंबर एक है बच्चों, रामानुज का सही संधि विच्छेद। अब मैंने आपको संधि विच्छेद का तरीके बताए थे क्या, कि दो शब्द आप लिखो तो दोनों के ही अर्थ आपके सामने होना जरूरी है। तो बच्चों राम प्लस अनुज, राम यानी राम और अनुज यानी छोटा भाई, छोटा भाई। रामा नुज गलत है, राम नुज यानी कुछ भी नहीं होता, रामे अनुज यानी होता है तो रामे यानी नहीं होता। तो फिर हमने सही आंसर लगाया राम प्लस अनुज। दूसरा है नद्यर्पण। अब बहुत सारे बच्चे क्या है इसको ध समझ बैठते हैं। बच्चों इसका जो सही रूप है ये है ये वाला, क्या है? नद्यर्पण। तो सबसे शुद्ध रूप ये है। तो इसको समझने के लिए अब नद्य प्लस अर्पण नहीं है साहब, नद्य प्लस अर्पण नहीं है, तो क्या है इसका? नदी प्लस अर्पण, और इनमें से कोई नहीं, नहीं होगा, तो हमने नदी प्लस अर्पण। बच्चों क्वेश्चन नंबर तीन क्या है?
क्वेश्चन नंबर तीन है राज प्लस ऋषि रा, राजर्षि, तो क्या बनाओगे? राजा प्लस ऋषि, राज प्लस ऋषि तो गलत है ही सही, असी गलत है ही सही, ये गलत है ही सही, तो इसका सही आंसर राजा प्लस ऋषि बन जाएगा। बच्चों नेति, तो नेति का संधि विच्छेद कौन सी संधि है? न प्लस इति, ब ऑप्शन। कौन सी संधि है? कौन सी संधि है? अ के बाद अ स, ई आने पर ए हो जाता है, गुण संधि का है, बिल्कुल है। और शशांक क्या है? सस प्लस अंक, तो इसमें स ऑप्शन आ जाएगा, बिल्कुल आएगा। फिर हम आगे चले बच्चों, वृथादेश देखिए क्या बनेगा? वृथा प्लस आदेश बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, श्रेश्वर, तो बच्चों किसकी मात्रा है? बड़ी की, और बड़ी की मात्रा किसमें आती है? दीर्घ संधि में। तो श्री प्लस ईश्वर, क्योंकि बड़ी ई और बड़ी ई मिलकर के बड़ी का निर्माण करती है। फिर बच्चों क्वेश्चन नंबर एट, विंध्या प्लस विंदे प्लस अचल, तो हम क्या लिखेंगे? विंदे प्लस अचल, कौन सी संधि है? दीर्घ संधि, तो कौन सा आएगा सही? ब ऑप्शन बिल्कुल रहेगा। स्वाधीन क्या रहेगा? स्वाधीन में क्या रहेगा? देखो आधीन शब्द नहीं होता है, ये गलत है। सु होता है, स और आधीन गलत है। तो बच्चों स्व प्लस आधीन ये सही है और बाकी के गलत हैं। ये बात समझ में आ गई। श्रावण बहुत ही अच्छा प्रश्न है, परीक्षा में ऐसे प्रश्न आते हैं तो बच्चे कंफ्यूज होते हैं। क्यों? किससे, कौन सी संधि है बच्चों? स्रो प्लस अन, कौन सी संधि है? अयादि संधि है। और अयादि संधि के साथ में एक नियम और है कि क्या है कि न के पहले कोई भी स्वर आता है तो न न में बदल जाता है, तो ये न किसमें बदल गया? न में बदल गया, तो इसका सही क्या रहेगा? स्रो प्लस अन, बिल्कुल हो जाएगा। बच्चों कामायनी, काम प्लस अयनी, बिल्कुल सही शब्द है, अच्छा शब्द है। अक्षांश का क्या बनेगा? अक्ष प्लस अंश, तो ये आपके बन जाएगा द ऑप्शन. तो आगे चले हम, ये समझ में आया आपको? ये हमने लिया यहाँ पर तेरह में अधीक्षक, तो अधीक्षक किससे मिलकर के बना? अधि यानी श्रेष्ठ, ईक्षक यानी होता है देखने वाला। अब आपने अति, अति तो आएगा नहीं, तो ये गलत हो गया।
अधि, अधि में छोटी की मात्रा आती है, ये गलत हो गया, ये सही है। और इसमें क्यों नहीं आया? क्योंकि इक्षक जो लिखते हैं वो बच्चों इस तरह से लिखते हैं और इसका मतलब होता है देखने वाला, देखने वाला, इसलिए हमने क्या लिखा? इक्षक ये वाला लिखा है। बिल्कुल समझ में आया आपको। महती इच्छा तो क्या है बच्चों? तो इसमें बड़ी की मात्रा है, ये ध्यान देना आप, बड़ी की मात्रा है तो महत्व प्लस इच्छा, इसमें अ और ई ए होना चाहिए, गलत है। महती बड़ी की मात्रा है तो आप इसका ये ध्यान रखें कि छोटी की मात्रा आती है महती में और बाकी सब गलत है। अधरोष्ठ बच्चों ये क्या है? अधरोष्ठ कैसे लिखना चाहिए? इसका सही रूप ये होना चाहिए, लेकिन अपवाद है तो अधरोष्ठ में इस तरह का आएगा। कुछ अपवाद भी है तो अपवादों पे भी आप थोड़ा सा ध्यान देंगे। अब क्वेश्चन नंबर 16 है कि सूक्ति में संधि का नाम क्या है? तो आपको देखना पड़ेगा ना कि इसमें किसकी मात्रा लगी हुई है, ऊ की, ये लगी हुई है ना, ये किसमें लगती है? दीर्घ संधि में, दीर्घ संधि में, तो हमने दीर्घ संधि कर दिया। ये समझ में आ गया आपको यहां तक? आगे चलो। धर्म अर्थ, धर्म अर्थ धर्मार्थ स्वर संधि का है बच्चों। ब्रह्मांड किसका है? ब्रह्म प्लस अंड, सी ऑप्शन आ जाएगा। अब क्वेश्चन देखो, डीप क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, कौन सी संधि सही है बच्चों? देखो विद्यालय का सही रूप क्या होगा? विद्या प्लस आलय, और इसमें क्या दिया हुआ है? वे ध, ये द, ये छोटा वाला आएगा ना, छोटा द आएगा, ध नहीं आएगा, तो ये गलत है। गलत हुआ या नहीं हुआ? दूसरा उद्धार का क्या आएगा? उत प्लस हार, तो ये भी क्या हो गया? गलत हो गया। राम प्लस अयन सौ प्रतिशत सही है, राम प्लस अयन सौ प्रतिशत सही है। और दिगंबर, बच्चों दिगंबर का क्या बनेगा? दिक प्लस अंबर बनेगा, अंबर बनेगा, दिगंबर। तो यहां पर सही कौन सा है? सी ऑप्शन। ये समझ में आ गया। अब है ट्वेंटी का कि कौन सी संधि गलत है, इसमें सही पूछ लिया तो इसमें गलत पूछ लिया। तो प्रति प्लस उपकार प्रत्युपकार बिल्कुल सही है, अधः पतन सही है, सदा प्लस एव सही है। बच्चों नयन, नयन किससे मिलकर के बनता है? नय प्लस अन, तो इसका सही आंसर कौन सा रहेगा? बी रहेगा। अब आगे चले अपन, इक्कीस, संधि कीजिए, तत् प्लस मय, तो क्या लिखोगे? त थ द ध न, तो तन्मय बिल्कुल बन जाएगा। मैंने आपको नियम पढ़ाया कि त के बाद म आ जाए तो क्या होगा? त किसमें बदल जाएगा? अपने ही वर्ग के पंचम वर्ण में बदल जाएगा। उज्जवल, बच्चों उज्जवल इस तरह से लिखा जाता है और आप यदि इस तरह से लिखते हैं तो यहाँ पे गोला लगा के क्रॉस कर सकते हैं, क्योंकि उज्जवल में दोनों ज ही आधे आएंगे। सम प्लस लाभ तो क्या बनाओगे? समलाभ। फिर इसका क्या है? शरत प्लस चंद, शरतचंद, और तत् प्लस हित, तद्दित। इसका सही रूप कैसे बनेगा? तद्दित, क्योंकि ये त किसमें बदल जाएगा? द में, और ये ह किसमें बदल जाएगा? ध में, तो क्या बनेगा? तद्दित। ये बात समझ में आ गई। अनुच्छेद, अनुह प्लस क्या बनेगा? छेद, अनुच्छेद। सम प्लस कल्प, संकल्प बन जाएगा बच्चों। और जगदीश का क्या बनेगा? जगत प्लस ईश, और वांग्मय का वाक प्लस मय, वांग्मय बन जाएगा। ये बात समझ में आ गई। तो हमने कितने क्वेश्चन सही किए इसके, कितने क्वेश्चन संधि किसे कहते हैं हमने पढ़ा, संधि के कितने प्रकार होते हैं हमने पढ़ा, संधि, स्वर संधि, व्यंजन संधि के अंतर स्पष्ट कीजिए, यण संधि का नियम हमने पढ़ा। अब आपके सामने है जैसे भावुक है, भावुक का संधि विच्छेद करना है तो क्या करोगे? भव प्लस उक। परोपकार का करना है तो उपकार, भानुदय का करना है तो भानु प्लस उदय, दिगंबर का करना है तो दिग प्लस अंबर, इसका करना है तो अन्वेषण, अनु प्लस ऐषण, अत्यधिक का करना है तो अति प्लस अधिक, और प्रत्याशी का करना है तो प्रति प्लस आशी। तो इस तरह से आप बना सकते हो। इसमें अत्यधिक का अत्यधिक बन जाएगा बच्चों, एक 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 का बन जाएगा, परिच्छेद बन जाएगा, इसका उद्गार और इसका भास्कर। तो हमने ये सारी डीपीपी हल की, संधि के नियम पढ़े, स्वर व्यंजन संधि सारी हमने पढ़ी। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। सभी बच्चों को बहुत बहुत धन्यवाद और आगे बढ़ते रहेंगे। हम उज, आपके उज्जवल भविष्य की कामनाएं करते हैं। धन्यवाद बच्चों।